हलो दोस्तो नमस्ते स्वागत है आपका हमारे यूटूब चेनल एके किचन किंग पर आज हम आप लोग के लेके आए हैं पाहडी व्यंजन चरोटे गोड़े की चटनी दोस्तो यह चटनी बहुत ही औसधी गुनकारी होता है इसके फैदे मैं आगे वीडियो में बताऊंगा तो चलिए दोस्तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए अच्छे पके लाल टमाटर, हरी मीर्च, लसून, सेंधा नमक, चरोटे गोड़े के पत्ते का पौडर जिसे हमने पहले से पीच के रखा है तो चलिए दोस्तो सबसे पहले हमें टमाटर को अच्छी तरह से गैस में उ लेना है हाँ दोस्तो और सुधी गुन चरोटे के पत्ते के फायदे के लिए पत्ते को सुखा कर पौडर बनाकर तालवर डब्बे में इस्टोर कर सकते हैं क्योंकि या भाजी अपने सीजन में ही मिलती है अब टमाटर अच्छी तरह से भुन गया है अब हम इसमें पानी डाल कर इनके छिलके को अलग कर अच्छे से साप कर लेंगे हाँ दोस्तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए इसके फैदे जानकर आप चौक जाएंगे देखिए दोस्तो हमारा टमाटर अच्छे से साफ हो गया है अब हम इसे मेश कर लेंगे अब हम मेश के हुए टमाटर में कूटा हुआ लसुन और हरी मिर्स एट करेंगे एट कर लेने के बाद बारी आती है और सोधी पून चरोटे के पत्ते का पौडर पौडर को हम चम्मच से धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी मातरा में फैला कर डालेंगे हाँ दोस्तो हमें पौडर को फैला के ही डालना है और अच्छी तरह चम्मच से मिलाते रहना है देखिए दोस्तो हमारा पौडर अच्छी तरह से मिल चुका है अब हम इसमें स्वाध अनुशार सेंदह नमक डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे देखिए चरोटा गोड़ा चटनी खाने के लिए तयार है इसे चावल या रोटी के साथ खा सकते हैं मेरा यकीन मानिये दोस्तो या खाने में बहुत ही स्वाधिष्ट होता है हाँ दोस्तो इसके फैदे की मैं बात करूँ तो इसका सबसे बड़ा खायदा इस चटनी के नियमित उप्योख से रक्त की सुद्धिकरन होती है अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करे शेयर करे और ऐसे ही नए नए हेल्दी रेसिपी जानने के लिए हमारे चेनल को सब्सक्राइब जरूर करे चलिए दोस्तो मिलते हैं अगले नए हेल्दी रेसिपी वीडियो पे जय हीन जय भारत